SSE CGLJS होगी, last video का top में छोटी सी mistake थी कि हमने tier 2 का data consider किया था जो आपको मैं वीडियो में बोल भी चुका था कि tier 3 का data नहीं है लिकिन उसके बाद कुछ student ने data send किया एक अच्छा खासा number data था और कुछ हमारे पास data था तो मिला कर एक बहुती बेहतरी निकल कर आया one third data था लगबख 720-75 student का filtered बाके ऐसे data तो लगबख 1100 student का था लेकिन filter करने के बाद लगबख 720-725 के समझे की student बचे जो कि बहुती सई तरीके से उनों ने mention कर रहे थी सारी चीजें और कुछ चीजें miss थी जैसकि ये previous year में उनका selection हुआ है या नहीं age factor 27 plus minus है या नहीं और दूसरा tier 1 के marks क्या है तो ये सारी चीजें और एक W का score ये नहीं पता था वहाँ पर तो ये भी एक बहुत important role play करता है हालाकि हमें ये पता है कि previous year में same post के लिए कितने selected हुए है आपकी preference क्या होगी DV में उसकी उपर भी काफी चीजें depend करती है age factor 27 plus minus पर ही depend करता है कुछ बच्चे ओईटर चूस कर लेते हैं कुछ नहीं कर पाते उसका current age factor भी होता है कुछ की personal choice होती है डेटा की authenticity हम ये मान कर चलते हैं कि filter data के बाद भी 90% data ही authentic होगा बागी 10% authentic नहीं होगा after filtration good score in W.O. का मतलब यहाँ पर यह है कि अगर कोई बच्चे W.O. में भी score कर रहा perfectly जो कि यहाँ पर mention नहीं है तो definitely वो डवल यह ही choose करेगा before JSO यह sure बात है human error possible है और tier 1 के marks भाँ depend करते हैं क्योंकि अगर वच्चा tier 1 में UR category से clear है बाकी other जो tier 2 है tier 3 है वो तो UR से definitely clear कर लेगा ज्यादा cutoff नहीं जाती है तो tier 1 especially अगर clear है तो definitely वो UR की exceed लेगा और UR के top पर हमाँ पर फरक पड़ेगा इसके साथ नहीं 10th जो point लिया है consider किया है हमने क्या किया है उन सभी post को जो JSO से उपर भरी जा सकती है उनको purely eliminate कर दिया उस data को उसमें से 4200 grade पे की DA post और 400 grade पे और 400 grade पे का definite W जो है यह जो 550 प्लस है ऐसा नहीं है कि यह 4200 कि यह चाली सो क्याट आफ जाई है हमने उस चीज को consider किया है जिसमें बच्चा JSO जैसी post को avoid करना की कोसिश करता है इस case में जब उसको south ना मिल रहा हो south मिल रहा होता है तब उस case में वो JSO पर आ जाता है ऐसे last year बहुत सारे case देखने को मिले है अब यहाँ पर मैं जल्दी जल्दी बता जीता हूँ JSO और W के लिए कोई भी CPT, DEHT required नहीं है यह भी मैं बता चुका हूँ यह proof है आप देख सकते हो इसको आप दो चाहे मत दो इसकी आपकी मर्जी है JSO और W के लिए required नहीं है बस यह जो data है यह मैं सारी चे डिसकस करता हूँ यह जो है न data यह बहुत important है इन जो filter data था उसमें से भी यह चीज निकल के हैं प्लस मैंस के एक दो नमबर का फरक पड़ा है बाकी completely average score है आपके stats के paper में यही पेपर 3 में और यही एक important role play कर रहा है आपके difference को create करने के लिए अब इसके बाद यह मैं already दिखा चुका हूँ यहाँ पर जो यह list है इसका 50% data जो है receive हुआ है यह बच्चों ने form fill किया है जो कि एक अच्छा खासा number है और यह आपको help करेगा चीजों को अच्छे से बदा करने के लिए यहाँ पर लगभग 80 to 85 student ने part लिया है filtered की बात कर रहा हूँ है filtration की बात की इसके बाद यह जो data है यह भी बहुँ ज़्यादा important role play करता है 193 student ऐसे हैं जिनोंने last year JSO और इस साल भी JSO clear किया है तो बच्चे या तो उस से उपर की post opt करते हैं या location wise देखते हैं लेकिन JSO में ऐसा कोई चीज ज़्यादा especially होती नहीं है तो JSO में बच्चे same post को prefer करें ऐसा होता नहीं है फिर भी 2019 के बच्चे आप जब DV करा हो तो last में भी JSO को मत भरना ये मेरी आप से request है last में भी मत भरना क्योंकि अगर आपने last में भरा आपको पहले की नहीं मिली तो आपको again मिलेगा और फिर एक ही post को बारवर लेने से कोई फायदा नहीं होने वाला कोई आपको medal नहीं मिलने वाला है ये चीज आप जरू शियर करना ये जो जितना भी category wise में लिखा हुआ common candidate का data ये वही है इस to end जिन्होंने last year भी JSO clear किया है 2019 में final selection और 2020 की finalist की तरफ भी जा रहे हो इसके बाद ये मैं already दिखा चुका हूँ 20, 19, 18 और 17 का available vacancies कितनी है 17 में final cutoff और जो other cutoff है उसकी बीच में में पहली भी discuss कर चुका हूँ ये जो चीज है ना अब आप देख सकते हो कि TA और UDC में after T3 के data को consider करने के बाद जो final cutoff है वो लगबग ये है मैं आप से telegram पर भी बोल चुका था कि 5 नमबर 5 नमबर कम कर लेना वही आपकी final cutoff होगी अगर T3 के data को consider करते हो तो T3 का data consider करते हो क्योंकि इस बाद descriptive paper में cutoff जो marking है वो थोड़ी hard हुई है तो जो उससे average mark से वो गिर गया है definitely इसका impact definitely पड़ेगा पड़ेगा JSO cutoff पे तो यहाँ पर यह जो आपको cutoff दिख रही है अभी presently 606 plus minus for UR 585 for EWS 580 for OBC and SC for 512 ST for 498 यहाँ पर जो EWS है ना इसमें cutoff और कम जा सकती है उसका कारण यह है कि EWS के max बच्चे जो है वो UR में select हो जाते है तो जो higher score है वो जो UR में जा रहा है तो definitely EWS में फिर उससे कम score बाले बच्चते हैं तो हो सकता है 585 से काफी जार डिफरेंस 10 से 5 नंबर का डिफरेंस आपको देखने को मिले जाए EWS में बागे similar बागी other categories में similar type की cutoff देखने को मिलेगी GSO में यहाँ पर और यह बहुती predictable बहुती सही तरीके से cutoff है जो कि T3 के data पे based है और पहले वाली वीडियो में T2 का जो हमने data consider किया है उसमें से 5 नंबर कम कर लोगे तो भी आपको यही मिलेगा कोई जादा फरक नहीं मिलेगा ठीक है तो 5 नंबर कम कर लो याथ पहले वाली वीडियो में या फिर इस new वाली वीडियो में आप JSO की cutoff को देख लो यही एक cutoff है और next exam पर लग जाओ लेकिन यह जरू share करना कि 2019 के बच्चे सेम पोस्ट है उससे उपर की पोस्ट के लिए वहाँ पर preference fill ना करें preference fill ना करने का मतलब even in last भी fill नहीं करना है यह बात आप जरू share कर देना ओके thank you, good luck, best of luck list पूरी जो है वो मैं share कर दूँआ टेलिग्राम पर या किसी student को mail कर दूँआ वो आपस में आप share कर लेना ओके, good luck, best of luck